Hello everyone, welcome back to my channel Beauty Zone. आज मैं आपके साथ मार्स का जो wonder makeup fixer है उसका रिव्यू शेयर करूंगी। मेकअप फिक्सर के ऊपर वो प्रॉपर मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, मेरे चैनल पर है कि मेकअप फिक्सर होता क्या है और हमें यूज़ क्यों करना चाहिए और कब करना चाहिए। ठीक है, फुल डिटेल वीडियो है और उसमें मैंने स्विस ब्यूटी का जो मेकअप फिक्सर है उसका यूज़ किया है। और ये है मार्स का वंडर फिक्सर, ये देखिए। ठीक है, बेसिकली हम सेटिंग स्प्रे या मेकअप फिक्सर कब यूज़ करते हैं? अपने जो हमने मेकअप किया है, जो आ, मतलब हमने आई आई मतलब कि ब्लश वगैरह लगाया है, कॉन्टोरिंग की है, आई शेडोज अप्लाई किए हैं, उन सबको ये एक स्टैक करके रख दे एक जगह, मतलब कि स्टेप, मतलब कि वो थोड़ी टाइम बाद वो ख़राब ना हो और फैले नहीं, और उसको बिल्कुल स्टिल कर दे वहाँ पे। और बहुत ही ज़्यादा कभी कभार तो मेरा तो बेसिकली यही होता है कि इसको अप्लाई करने के बाद जब हम हाइलाइटर अप्लाई करते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा पॉपअप होके आता है। मैं तो हाइलाइटर इसी तरीके से ही अप्लाई करती हूँ। तो बेसिकली हम इसीलिए यूज़ करते हैं अपने मेकअप को सेट करने के लिए, अपने बेस को भी सेट करने के लिए, क्योंकि मेकअप से पहले हम अपना बेस लगाते हैं। बेस चाहे आपने फाउंडेशन, कोई भी हैवी फाउंडेशन लगाया है, अगर हमने उसको स्पॉन्ज स्पॉन्ज के साथ अगर हमने उसको प्रॉपर सेट कर लिया तो भी वो सेट हो जाता है। मैं आपको प्रॉपर demo के साथ भी ये दिखाऊंगी। ठीक है, तो ये है मार्स का। मार्स के प्रोडक्ट्स आजकल बहुत ज़्यादा हाइप्ड हैं और आपकी बजट में है, सबसे बड़ी बात ये है। और ये है मार्स का wonder make wonder fixer. ठीक है, इसका जो प्राइस है वो है थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ और ये आता है फिफ्टी एम एल की क्वांटिटी में, और आपको थ्री इयर्स की इसकी शेल्फ लाइफ भी मिल जाती है। ये है इसकी कार्डबोर्ड पैकेजिंग और ये है इसकी इनर पैकेजिंग। मैं आपको इसके स्प्रे के बारे में और कौन सी मतलब कि जो स्किन टो मतलब कि स्किन टाइप है वो इसके लिए बेनिफिशियल है, सब बताऊंगी इसको डिटेल में, तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। तो ये है मार्स का, ये है इसकी inner quantity, sorry inner packaging. तो ये देखिए, ये प्रॉपर लॉक होता है। ठीक है, मतलब आपने अगर अपने पर्स वगैरह में रखा है तो एज it is गिरेगा नहीं। ठीक है, तो इसके ऊपर भी आपका सब कुछ मेंशन है। 50 एम एल की क्वांटिटी है, थ्री इयर्स की शेल्फ लाइफ है और थ्री फोर्टी नाइन इसका प्राइस है। मैंने इसको नायका से परचेज किया था, लिंक मैं आपको दे दूंगी। वैसे ये आपको ऑफलाइन ऑनलाइन हर जगह पर ये अवेलेबल है। और इसकी जो मतलब इसका स्प्रे जो है, इसका स्प्रे बहुत अच्छा है। मीन्स बहुत अच्छा है। कम से कम हमें वैसे भी सेवन टू एट सेंटीमीटर के डिस्टेंस से हमें इसको स्प्रे करना चाहिए makeup fixer को। इसका स्प्रे बहुत अच्छा है और बहुत ही ज़्यादा हाइड्रेटिंग है। मींस जब हम इसको यूज़ करते हैं तो स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई फील नहीं करती। मतलब मेरी, जो मैं अपना व्यू बता रही हूँ, क्योंकि मेरी जो स्किन है वो कॉम्बिनेशन स्किन है, बहुत ज़्यादा हाइड्रेशन में ये रहता है। और इसका जो स्प्रे है वो भी बहुत अच्छा है, मैंने आपके सामने ही दिखा दिया। इसमें कोई ख़ास हार्श कोई फ्रेगरेंस नहीं है, बहुत ही माइल्ड सी इसकी फ्रेगरेंस है। मैं आपको इसका demo अपने हैंड पे भी दिखाती हूँ, बाकी मैं आपको अपना फेस वाला भी आपके साथ शेयर करूँगी। ये देखिए, मैं कोई भी आप आई शेडो ले लीजिए या ठीक है, इसमें से मैंने हाइलाइटर स्पेशली, ठीक है, ये दोनों हाइलाइटर हो गए, ये हो गए डार्क कलर्स, ठीक है, ये मैंने इनको अप्लाई किया है। ठीक है, अब मैं इसको ड्राई होने के लिए थोड़ी देर वेट करूंगी, फिर मैं आपको इसको दिखाती हूँ कि ये कितना स्प्रेड होता है। ये देखिए, जैसे ही हम फिक्सर कोई भी अप्लाई करते हैं या सेटिंग स्प्रे, तो कैसे जो हमारे हाइलाइटर्स हैं वो पॉप अप होके आते हैं। अगर हम इसको अप्लाई करने के बाद करें, ये एक ट्रिक है, एक हैक है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि जो मैं पर्सनली करती हूँ, जब मैं फुल मेकअप हो जाता है, हाइलाइटर मैं फिक्सर से पहले अप्लाई नहीं करती, फिक्सर को अप्लाई करने के बाद ही मैं अपना जो हाइलाइटर है वो अप्लाई करती हूँ और बहुत ही ज़्यादा अच्छा ये रिज़ल्ट देता है। जब तक ये ड्राई होता है, मैं आपके साथ अपना फेस का जो demo है मैंने किया है वो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तो गाइज़ आप देखिए कि मैंने अपना जो मेकअप है, अपना ब्लश वगैरह मैंने बहुत ज़्यादा डार्क कर लिया है, क्योंकि मैंने आपको दिखाना था, प्रॉपर शो करना था। अब मैंने makeup fixer जो है इसका wonder fixer Mars का, उसको मैंने अप्लाई किया है और अब मैं थोड़ी देर इसको ड्राई कर होने के बाद अब मैं टिश्यू पेपर के साथ आपको उसको पैट करके दिखाऊंगी। और आप देखिएगा कि ये जो मैंने प्रॉपर जो ब्लश वगैरह अप्लाई किया है वो बिल्कुल भी ट्रांसफ़र नहीं हुआ, आपके सामने ही है वो रिज़ल्ट। देखिए बिल्कुल ट्रांसफ़र नहीं हुआ। वो लगा है, वो मैं बता रही हूँ कि वो सिर्फ लिपस्टिक लगी है, क्योंकि लिपस्टिक ट्रांसफ़र प्रूफ नहीं होती। इसके ऊपर मैंने प्रॉपर एक शॉर्ट बनाया है। और ये देखिए मैंने दोबारा आपको दूसरी साइड से भी ये करके दिखाया है, बिल्कुल ट्रांसफ़र नहीं हुआ, आपके सामने ही है।
गाइस मैंने आपके साथ अपना फेस का demo आपके साथ शेयर कर दिया कि भी कैसे मैंने उसको, मैंने अपने इवन की ब्लश वगैरह को थोड़ा सा ज़्यादा हाईलाइट किया, मीन्स थोड़ा डार्क किया था ताकि आपको शो हो सके और मैं उस पर अप्लाई करके आपको प्रॉपरली दिखाऊं। आपके पास सामने था कि टिश्यू के ऊपर कोई प्रेजेंट नहीं था, कोई भी चीज़ विजिबल नहीं हुई, ठीक है। तो मीन्स ये हमारी स्किन के ऊपर प्रॉपरली वर्क करता है। ये रहा मेरे हैंड्स का, ये भी ड्राई हो चुका है, ठीक है। अब हम इसको भी देख लेते हैं। ये देखिए, कुछ भी नहीं निकला, ठीक है, बिल्कुल एज it is है। अगर आप कहेंगे तो मैं आपको डार्क के साथ भी बिल्कुल डार्क कलर जो होता है, क्योंकि जो अच्छा makeup fixer होता है ना, अगर आपका जो आ, मतलब कि हाईलाइटिंग, जो हमारे हाईलाइटर्स होते हैं, जो हमारे आ, मतलब कि ग्लिटर्स वाले, जो आ, मतलब शिमर्स और ग्लिटर्स, अगर उनको होल्ड करके रखता है तो मीन्स वो आपका जो फिक्सर है वो बहुत अच्छा है। तो मीन्स इसने अगर आपका इसको होल्ड करके रखा, क्योंकि आई शेडोज तो नॉर्मल होते हैं, इसको होल्ड करके रखा है तो मीन्स वो आपका एक अच्छा makeup fixer है। तो ये मेरा मतलब कि ये ऑयली स्किन वाले भी और इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और under budget means 349, under 500 ये आपको मिल रहा है और एक अच्छा makeup fixer, तो ज़रूर ज़रूर इसको ट्राई करना चाहिए और बहुत अच्छा है, आप इसको रिग्रेट नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि demo के साथ मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो ये था मेरा एक छोटा सा review Mars wonder fixer के ऊपर। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो, अच्छी लगे, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और फ्रेंड्स एंड फैमिलीज में शेयर कीजिएगा। और आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपने इसको ट्राई किया है और आपको ये कैसा लगा, ठीक है। Thank you, thank you so much.